Realme G T Neo three T या जी टी टू या टू प्रो है तो उसके अंदर आप नेटवर्क सेटिंग को किस तरीके से रीसेट कर सकते हो। यानी कि आपके फ़ोन के अंदर वाईफाई कनेक्ट है और उसके अंदर आपको काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है, जैसे कि आपका वाईफाई कभी भी कनेक्ट डिसकनेक्ट हो जाता है या उसका इंटरनेट स्लो चल रहा है या आपके फ़ोन के अंदर सिम डल रखी है, सिम के अंदर भी आपको काफ़ी प्रॉब्लम आ रही है, नेटवर्क आपके इश्यूज़, आपके नेटवर्क काफ़ी लो आ रहे हैं और फ़ोनों के सही आ रहे हैं और उसका इंटरनेट स्लो चल रहा है या आपके ब्लूटूथ में कोई दिक्कत आ रही है, तो ये सारी हमारी नेटवर्क प्रॉब्लम होती है। तो इसको आप किस तरीके से सही कर सकते हो, तो उसके लिए आपको यहाँ पर नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करना पड़ेगा। और नेटवर्क सेटिंग से क्या क्या आपका यहाँ पर नुकसान होगा मैं आपको बताता हूँ। आपका नुकसान यहाँ पर बस इतना होता है, जितने भी आपने वाईफाई कनेक्ट कर रखे होंगे वो सारे सारे फॉरगेट हो जाएंगे, जितने भी आपने ब्लूटूथ कनेक्ट कर रखे होंगे सारे सारे फॉरगेट फॉरगेट हो जाएंगे। लेकिन आपका कोई भी जैसे कि सिम का डाटा होता है वो आपका वेस्ट नहीं होगा और आपके जो कि ये सारी की सारी प्रॉब्लम होती है नेट की और आपके नेटवर्क की सारी की सारी ठीक हो जाएगी। तो उसके लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फ़ोन की सेटिंग को ओपन करना है और यहाँ से नीचे जाना है। नीचे जाने के बाद आपको यहाँ पर एडिशनल सेटिंग पर टैप कर लेना है। फिर से आपको सबसे नीचे जाना है, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलेगा बैकअप एंड रीसेट, आपको इस पर टैप करना है। फ़ोन रीसेट पर टैप कर लेना है। ऑप्शन शो होगा रीसेट नेटवर्क सेटिंग, इस पर टैप कर लेना है। और आपने यहाँ पर फिंगरप्रिंट लगाना तो फिंगरप्रिंट ऐड कर सकते हो, पैटर्न लगाया तो पैटर्न कर सकते हो, या आपको बस अपना लॉक स्क्रीन वहाँ पर कंफर्म करना है। अगर आपने लॉक स्क्रीन पर कुछ नहीं लगा रखा तो आपको ऑटोमेटिकली वैसे ही ये रीसेट हो जाएगा। अब आपका यहाँ से कोई भी फ़ोटो वीडियो डिलीट नहीं होगी। मैं आपको दिखा देता हूँ अपनी फ़ोटोज़। आप जैसे सारी फ़ोटोज़ हैं मेरे पास और यहाँ पर डायलर पे सारे नंबर हैं। बस आपके जितने भी वाईफाई कनेक्ट होंगे फॉरगेट हो जाएंगे, जितने भी ब्लूटूथ कनेक्ट होंगे फॉरगेट हो जाएंगे, लेकिन आपकी प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगी। तो इसी तरीके से अपने फ़ोन के अंदर नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर सकते हो। अगर वीडियो चले तो वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय।